आर्गेनिक कैसे हो सारे के सारे दोस्तों। बालों को घना, लंबा और बहुत ज़्यादा स्मूथ और शाइनी अगर आप बनाना चाहते हो तो बिल्कुल सही वीडियो पे आप आए हो। आज के इस वीडियो में मैं आपको हर एक चीज़ बताऊंगा कि कैसे आप अपने टकले पर भी बाल ला सकते हो, अपने झड़ते हुए बालों को रोक सकते हो। और अभी सबसे ज़रूरी बात कि जो सीज़न आने वाला है उसमें बहुत लोगों के बाल बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं, तो कैसे आपके बाल घने, लंबे और मजबूत हो सकते हैं ये मैं आपको बताने वाला हूँ। कैसे आप उसे दुगनी रफ्तार से बढ़ा सकते हैं ये मैं आपको बताने वाला हूँ। देखो दोस्तों, मैं भी एक डॉक्टर हूँ, सारी की सारी बातें आपको डिटेल में और साइंटिफिक बैकअप के साथ में बताऊंगा, जो कि यूट्यूब पर कई लोग नहीं बताते हैं। रात के दो बज रहे हैं और मैं आपके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि सुबह बहुत सारा काम होता है। तो आपसे मेरी यही दिली दरख्वास्त है कि यार लाइक शेयर सब्सक्राइब छोड़ो, लेकिन इस चीज़ को ट्राई करो। इससे आपके जो बाल है वो घने, लंबे और मजबूत तो होंगे ही, लेकिन हर एक चीज़ बहुत ज़रूरी है कि मैं कौन सा वेसल यूज़ कर रहा हूँ, क्या-क्या यूज़ कर रहा हूँ, कैसे-कैसे यूज़ कर रहा हूँ। तो सबसे ज़रूरी चीज़ कि इसको बनाने के लिए आपको लेनी है लोखंड की यानी कि आयन की जो कढ़ाई होती है, जो कढ़ाई आपके घर में होती है, स्टील की बिल्कुल भी मत लेना, यही लेना। उसके अंदर आपको डालना है दो कटोरी या फिर आप चाहो तो एक कटोरी पानी भी उसके अंदर डाल सकते हो। ये सारी चीज़ें बना कर जब आप लगाओगे तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि भाई आपने इसके अंदर क्या मिला लेना है, चाय की पत्ती। चाय पत्ती हमें इसके अंदर मिला लेनी है दो चम्मच। आप चाहो तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो, लेकिन फिर पानी उसके हिसाब से आपको लेना होगा। अब धीमे आंच पे गैस को नहीं रखना है, गैस को ज़्यादा आंच पे आपको रखना है और इसको थोड़ा सा मिक्स होने देना है। इसको थोड़ा सा जो है इसके अंदर गर्म होने देना है। जैसे ही ये गर्म होता आपको नज़र आएगा तो कुछ फेस होता हुआ आपको नज़र आएगा चाय पत्ती के अंदर धीरे-धीरे। तो इस चीज़ से आपको ये समझना है कि आप बिल्कुल सही जा रहे हो, ठीक है। अब दूसरी सबसे ज़रूरी बात जो आपको क्या करना है कि भाई चाय पत्ती जो होती है इससे बाल मुलायम और रेशमी तो होते हैं, लेकिन इसके अंदर कुछ और भी इंग्रेडिएंट्स ऐड करने हैं। और कुछ हमारे सब्सक्राइबर भी थे जिनका कहना था कि सर बाल तो उगाने हैं, जो रेसिपी आप बताते हो उससे बाल तो आ रहे हैं लेकिन बाल ब्लैक आने चाहिए। तो वही चीज़ मैं आपको आज की इस वीडियो में समझाने वाला हूँ कि कैसे क्या-क्या करना है जिससे बाल घने, लंबे और भारी आए। साथ ही साथ आपके बालों का जो झड़ना है वो भी रुकेगा, इससे आपका डैंड्रफ भी खत्म होगा। अब आपको याद रखना है कि जो दूसरा इंग्रेडिएंट है वो सबसे ज़रूरी है। क्या है वो इंग्रेडिएंट? वो है मेथी की पाउडर। ये सबसे ज़रूरी चीज़ है, ये आपको इसमें दस मिनट बाद ऐड करनी है, तुरंत नहीं ऐड करनी है। पहले चाय पत्ती को गर्म होने देना है, उसके बाद में दस मिनट बाद ऐड करनी है। जिन्हें नहीं पता मेथी यानी कि फेनुग्रीक की जो पाउडर है वो कैसे होती है, तो देखो बड़ा ही आसान है।
मेथी हम सबके घर में होती है, उसको आपको क्या करना है कि भाई एक ग्राइंडर में डाल दीजिए। ग्राइंडर में डालने के बाद में उसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद में आपको क्या मिल जाएगा, मेथी की पाउडर मिल जाएगी, जो कि आपको इसमें मिलानी है, जो कि बहुत एसेंशियल है, बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक चीज़ है। अब हमने इसके अंदर क्या किया कि भाई मेथी की पाउडर मिला ली। हमने इसके पहले क्या लिया था कि भाई चाय की पत्ती ली थी और हमने क्या किया था कि भाई ज़्यादा आंच पर गैस को चालू रखा था। अब धीरे-धीरे आप ये देख पाओगे कि ये अच्छे तरीके से गर्म होगा। जैसे जैसे ये गर्म होगा तो लास्ट वीडियो में जो लोगों की कंप्लेंट थी कि सर मेथी से रिजल्ट्स तो बहुत अच्छे आ रहे हैं लेकिन बाल जो है वो ब्राउन कलर के हो जाते हैं, तो वो ब्लैक कैसे होंगे। तो याद रखना है, अगर आपके जो बाल है ये सफ़ेद होंगे या फिर बालों में बहुत ज़्यादा रूसी या फिर डैंड्रफ होगा या फिर आपके बाल हो सकता है झड़ रहे होंगे। अभी सर्दियाँ आने वाली है, कई लोगों के बाल इतने रूखे सूखे और इतने गंदे हो जाते हैं कि देखने का मन नहीं करता और कई लोग फिर स्पा थेरेपी वगैरह में जा नहीं सकते हैं। तो आपको इस चीज़ को करना है। और अब आपने एक चीज़ ऑब्जर्व की होगी कि हमने जो कढ़ाई ली थी उसके अंदर जो हमने चीज़ें ऐड की थी उसके वजह से क्या हो गया कि इसका जो कलर है वो ब्लैक आने लग गया है। इसे ध्यान से देखिए, यूट्यूब पर कोई भी इंसान ये चीज़ें नहीं बताता है। वो क्या करते हैं, आधी अधूरी बातें आपको बता देते हैं। कई लोग तो ये भी कहते हैं कि इसके अंदर गुलाब जल ऐड करो। गुलाब जल ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये दो इंग्रेडिएंट साथ में पानी, और अगर आप इसे अच्छे आंच पे यानी कि गैस पर अच्छे से गर्म करोगे ना तो ये देख पाओगे कि इसका पेस्ट भी एक नंबर आता है और इसकी जो सुगंध है ना वो आपके केमिकल वाले शैम्पूज की छुट्टी कर सकते हैं, केमिकल वाले तेलों की छुट्टी कर सकते हैं। इसको आपको कैसे लगाना है, नहाने को जाने से पहले एक घंटे तक भी आप इसे अपने स्कैल्प पर रहने दे सकते हो, लेकिन आपके पास में ज़्यादा समय नहीं है तो कम से कम पंद्रह मिनट इसे अपने सर के ऊपर रहने दो। ये कुछ ऐसा आपको देखने के लिए मिलेगा। इसे घर में कोई भी इंसान यूज़ कर सकता है जिसकी एज बारह से ज़्यादा है। तो एक बार लगाइए और बालों को रीग्रोथ।